राम राम भाई सबको जैसा आपने हमारे चनल के लास्ट वीडियो में देखा कि हमको हमारी Scorpion Z4 के delivery मिल गई है और 11 महीने का वेटेंग टाइम था फार फाइनली ये कार हमारी हुई और आप सबको पता है कि ये जैट तू जैट फोर जैट सेक्स इन तीनों वेरियंट में फोग लैब नहीं आते और मैंने सोरूम से काफी ट्राइब किया था कि हम लोग सर्विस सेंटर से ही इसके जनुविन पार्ट्स मिल जाएं बट वह सोरूम से नहीं हो पाया जो भी उनकी मॉनोपॉली रही हो कि इन वेरियंट बालों को यह पार्ट्स नहीं देना है तो दोस्तों साथ बने रही है मैं निकलता हूँ यह घड़ी है हमारी स्कॉर्पी ओन जाने के लिए और हम लोग पहुंचने बैठते हैं इसके अंदर लॉक है कि यह है स्कॉर्पी ओन जैड फोर डिफॉरस ग्रीन डी कि मैं आपको पीछे का भी व्यू दिखा देता हूं थर्ड रो मेरी फोल्डेड है यह जो फोग लेंप है वो जो मेरे फ्रेंड ने ओडर किया है वो एक्चुली है ग्वालियर में जो मेरे गर से 40 किलोमेटर दूर है तो बट वो शॉप पर उसकी पर आ चुका है ओडर हो क यह जो हैं हम लोग उसको लेने के लिए जा रहे हैं तो इंस्टॉल कराएंगे तो हम लोग ग्वालियर सपार्ट पर पहुंच चूके हैं कॉसल वाई कार ऐसे सरीज़ पर और कोशल वाई ने फॉगलंप ढालने के लिए इसके बंपर और साइड क्लैडिंग को खौलना पाइसली Do Lucky आउंड की हैपयो कि और मेंध्रा के इन वीन फॉग लांप है यह मांध्रा महां नंड के बॉक्स में आई हुए जे ऍमिन पार्ट्स है और इनके स्टीकर पर मैंःट्फेक्श बाइबि महांड़ाइं महां थे देट पार्ट नमबर सारी चीजे मेंशन हैं तो यह जनुइन प्रोड़क्ट है महिंद्रा का तो यह ओपन करते हैं बॉक्स जिसमें है यह एक साइड का फॉग लेंप और डियारेल और विट वाइरिंग तो आप देख सकते हैं मैं तोड़ा सा उल्टा पकड़े हुए हूँ बट इसको यह गुमाके लगेगा और इसमें तीन बॉक्सेस आए हैं दो में फॉग लेंप है राइट और लेफ्ट और एक बॉक्स में यह है पियानो ब्लेक का फ्रेम जिस पे हमारा फॉग लेंप अटे और फिट होना बहुत जरूरी है जिससे बाद में यह लूज ना रहा है और यह इन कौसल भाई की दुकान है कौसल कार एसेसरी के नाम से यह दौनों फ्रेम टाइट हो चुके हैं अब बारिया दीन में फॉग लेंप टाइट करने की तो यह हमारा फॉग लेंप दियारेल यह स्मय टाइट हो गगा और यह दौना तरफ दूसरी साइड भी टाइट होगा और इन लेम्प को अन अफ़ करने के लिए दो तरीके से लगा जासकता है इसकी वाईरिंग को प्रॉपर लेकिन उसके लिए काफी मशक्कत करनी पड़ेगी इन भाई ने मेरे को बहुत सिंपल सॉलूशन बताया जो मेरे को बहुत सही भी लगा कि हम लोग एक वायर को हेड़ लाइट के साथ अटेच करेंगे और दूसरे साइड को फ्यूज के साथ अटेच करेंगे तो ये प्रॉपर लाइट के साथ ही लाइट के बटन से ही वोर्क करेगा फॉग लेंप इंस्टॉल होने के बाद हमारे बंपर का लुक कुछ ऐसा है अब देख सकते हैं ओहो चाचा अपना फैशन बेगाड रहे हैं अब वायरिंग अटेच करने के बाद सिर्फ बंपर को अटेच करना है कार से नाव इट्स वाशिंग टाइन और आफ्टर वाशिंग यह आया हमारे न्यू स्कॉर्पियो एन के फाग लेंप और डियारेल का लुक तो गाइस अब हमारी स्कॉर्पियो एन में फॉग लेंप इंस्टॉल हो चुके हैं और मैं आपको इसकी टेस्टिंग करा देता हूं यह हमारा फॉग लेंप का ऑन आफ का बटन जो टॉप मॉडल में वर्क करता है बड़ जैसा मैंने बताया कि मैंने अपनी गाड़ी में ह तो मैं दिखा दूँ आपको मैं अभी दिखार दला करूंगा इगुलि उन करूंगा मैं अभी इगनीशन ओन किया तो मेरे सामने की तरफ वाग लेम्प अन हो चुके है अभी क्या है कि इसके त田र इसेजीज काम करेंगे कि आपकज़ और टोनों आनल रहेंगे और लाइट कि के मैं जैसे ही parking light अन करूंगा मेरे डियारेल और fog lamp दोनों ओन हो जाहेंगे फिर मैं headlight अन करूंगा तब भी मेरे fog lamp और डियारेल दोनों ओन रहेंगे headlight के साथ अब चाहें फिर मैं उसको high beam पर डालूं या low beam पर डालूं ये on रहेंगे और अगर आपकी गाड़ी start है रनिंग में है फिर आप पूरी तरीके से headlight को off करके रखते हैं तब भी मेरे DRL DRL on रहेंगे ही रहेंगे तो ये proper work कर रहे हैं जैसा कौशल भाई ने बताया था वैसे work कर रहे हैं और I am satisfied with that तो friends कौशल भाई का address और contact number मैं या शेर कर दूँगा अगर किसी भाई को ग्वालियर में ही अपने fog lamp पिस्टॉल कराने वो भी genuine तो वो इससे contact कर सकता है